Hello friends, welcome back to my channel the aid of learning. मैं हूं अफसाना और आज हम पढ़ने वाले हैं Animal tissue. उससे पहले अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो में पढ़ेंगे हम Animal tissue. Animal tissue में सबसे पहले उसका डेफिनेशन जानेंगे, किसने डिस्कवर किया था ये जानेंगे, उसके टाइप्स और सारे टिश्यू के डिटेल्स। और डिटेल्स में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, उसके फंक्शंस और ये कहाँ-कहाँ पाए जाते हैं उसके एग्जाम्पल्स और कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए Animal tissue पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात ये जानते हैं कि स्टडी ऑफ टिश्यू को हिस्टोलॉजी कहते हैं। हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, यानी study of tissue is called histology. उसके बाद जो टर्म दिया था वो बिशत ने दिया था। और टिश्यू कहते किसको हैं, एक ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स, यानी एक ग्रुप होता है सिमिलर सेल का विथ इंटरसेलुलर सब्सटेंस। उसमें कुछ इंटरसेलुलर सब्सटेंस होते हैं जो कि परफॉर्म करते हैं स्पेसिफिक फंक्शन को, और वैसे ही ऑर्गेनाइजेशन को, वैसे ही सेल के ऑर्गेनाइजेशन को हम लोग क्या कहेंगे, टिश्यू कहेंगे। अगर वो टिश्यू एनिमल में प्रेजेंट है तो उसे हम लोग Animal tissue कहेंगे। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ टिश्यू की। तो टाइप्स ऑफ टिश्यू में different function of the cell के बेसिस पे टिश्यू को चार तरीकों में बांटा गया। पहला है एपिथेलियल टिश्यू, दूसरा है कनेक्टिव टिश्यू, तीसरा है मस्कुलर टिश्यू और चौथा है न्यूरल टिश्यू। तो चलिए बात करते हैं एपिथेलियल टिश्यू के बारे में। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। सबसे पहले एपिथेलियल टिश्यू को हम लोग एपिथेलियम भी कह सकते हैं और इसका प्लूरल एपिथेलिया होता है। और इस टिश्यू में जो फ्री सरफेस होता है वो फेस करता है बॉडी फ्लूइड्स को, है ना, जो अंदर में बॉडी का फ्लूइड्स है उसको फेस करेगा, यानी इंटरनल सरफेस को, या फिर आउटसाइड इन्वायरमेंट यानी बाहर के इन्वायरमेंट्स के कांटेक्ट में रहेगा। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसमें कोई भी ब्लड सप्लाई नहीं होता जो कि एपिथेलियल सेल को नरिश करे। समझ आई बात? तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि एपिथेलियल सेल में कोई भी ब्लड वेसल्स नहीं जाता। तो अब ये बताइए कि ब्लड वेसल्स जब जाता नहीं तो इसको नरिशमेंट कहाँ से मिलेगा? तो इसको जो नरिशमेंट मिलता है वो उसके अंदर जो कनेक्टिव टिश्यूज़ होते हैं उसकी वजह से एपिथेलियल सेल को नरिशमेंट मिलता है। एपिथेलियल टिश्यू का जो फंक्शन है वो ये है कि वो प्रोवाइड करता है कवरिंग और लाइनिंग कुछ बॉडी पार्ट्स को, जैसे कि हमारी स्किन है, स्किन हमारे बॉडी पार्ट को कवर करती है और हमें बहुत सारे जर्म से बचाती है, जर्म से बचाती है, शॉक से बचाती है, हमारे जो अंदर के सेल्स हैं, अंदर के जो ऑर्गन्स हैं उन सबको बचाती है, मसल्स को बचाती है। कोई भी बैक्टीरिया या वायरस स्किन से पहले जो है कांटेक्ट में आता है और फिर स्किन जो है हमें सारे डिजीजेज से भी बचाती है। एपिथेलियल टिश्यू के कुछ example, for example skin, intestine, glands, fallopian tube and nasal passage. ये देखिए स्किन का ये लार्जर व्यू है, यानी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक व्यू। ये है इंटेस्टाइन का, इसमें इस टाइप के सेल्स होते हैं जिनमें सीलिया मौजूद होता है।
ग्लैंड्स में एपिथेलियल सेल मौजूद है। बीच में एंजाइम्स वगैरह का सिक्रीशन होता है, यानी ये सिक्रीटरी सेल्स हो जाते हैं एपिथेलियल टिश्यू। और यहाँ पे फैलोपियन ट्यूब में देखिए इस तरह के सेल होते हैं, इसमें भी सीलिया मौजूद होते हैं और ये कॉलमनर। के बाद नेसल पैसेज में भी सीलिया मौजूद होता है। जो नेसल पैसेज में एपिथेलियम मौजूद होता है उसे हम लोग ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम बोलते हैं। ये तो बात हो गई एपिथेलियल टिश्यू की। अब बात करते हैं कनेक्टिव टिश्यू की। कनेक्टिव टिश्यू एक ऐसा टिश्यू है जो कि हमारे बॉडी में बहुत ही अबंडेंट होता है और साथ ही साथ वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में, कॉम्प्लेक्स एनिमल्स में।
कनेक्टिव का मतलब ही ये होता है कि एक दूसरे को लिंक करना, इसीलिए इसका फंक्शन जो है वो लिंकिंग और सपोर्टिंग का है अदर टिश्यूज़ को और ऑर्गन का। उसके अलावा कनेक्टिव टिश्यू का जो फंक्शन है वो बॉडी बॉडी में डिफेंस का काम करता है, साथ ही साथ फैट स्टोरेज का भी काम करता है। अगर हम टाइप्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो तीन तरह के होते हैं। पहला है लूज कनेक्टिव टिश्यू, दूसरा है डेंस कनेक्टिव टिश्यू और तीसरा है specialised tissue. Loose connective tissue में एडिपोज टिश्यू आता है, एरियोलर टिश्यू आता है। एडिपोज टिश्यू जो कि मेनली लोकेटेड होता है बीनीथ the skin. जो डेंस कनेक्टिव टिश्यू होता है उसमें लिगामेंट्स आते हैं, टेंडन्स आते हैं और फिर स्पेशलाइज्ड टिश्यू में कार्टिलेज, बोन्स एंड ब्लड्स आते हैं। तो ब्लड एक वाहिद कनेक्टिव टिश्यू है जो कि फ्लूइड होता है, बाकी सारे जो होते हैं वो सॉलिड्स होते हैं। तो आपको जो इसमें याद रखना है वो है सिर्फ एडिपोज टिश्यू, लिगामेंट्स, टेंडन्स और ये तीनों स्पेशलाइज्ड टिश्यू के कार्टिलेज, बोन्स एंड ब्लड। अगर हम बात करें एडिपोज टिश्यू की तो एडिपोज टिश्यू फैट को स्टोर करता है और साथ ही साथ जो कैमल के हम्प होते हैं, जिसको हम लोग कुबड़ बोलते हैं हिंदी में, तो ऊँट का जो कुबड़ होता है उसमें डिपोजिशन ऑफ फैट होता है। इस बात को याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है कि कैमल का जो हम्प होता है, अक्सर लोग सोचते हैं कि उसमें पानी होता है, नहीं, उसमें फैट होता है। इसी वजह से जो कैमल होती है ना, बहुत दिनों तक सर्वाइव कर सकती है क्योंकि उनमें फ़ैट स्टोरेज होता है, तो एनर्जी के लिए वो अपने फ़ैट को इस्तेमाल करती है। ये अगर आप देखिएगा, ये एडिपोज टिश्यू का ये स्ट्रक्चर है। एडिपोज टिश्यू के एक जो सेल होते हैं उनको एडिपोसाइट कहते हैं, उनमें एक न्यूक्लियस होता है और जो बीच में होता है उसमें फ़ैट स्टोरेज होता है। और मैंने ये तो बता दिया कि एडिपोज टिश्यू जो होता है वो वो कहाँ लोकेटेड होता है, वो लोकेटेड होता है बीनीथ the skin. और एडिपोज टिश्यू के सेल को हम लोग एडिपोसाइट्स कहते हैं। अब बात करते हैं लिगामेंट की। ये जो आप फिगर देख रहे हैं ये लिगामेंट का फिगर है, ये दो बोन को जोड़ता है। Ligament actually fibrous connective tissue है जो कि एक बोन को दूसरे बोन से जोड़ता है। ये आपका पैर का बोन है, इसमें देखिए ये बीच वाला जो पार्ट है ये लिगामेंट है और लिगामेंट एक फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू है। ये देखिए फाइब्रस है और साथ ही साथ डेंस भी है। डेंस होने का मतलब ये है कि ये बिल्कुल घना होता है, इसी वजह से इसको जो है डेंस कनेक्टिव टिश्यू में रखा गया है। इसको याद कैसे करेंगे, अक्सर लोग भूल जाते हैं कि लिगामेंट्स किसको जोड़ेगा, बोन टू बोन जोड़ेगा या फिर इस, इस मसल्स को बोन से जोड़ेगा। तो एक्चुअली में लिगामेंट जो है वो बोन को बोन से जोड़ता है। इसका याद करने का ट्रिक हम अभी बताते हैं। दूसरा जो है टेंडन है। टेंडन एक्चुअली वो भी फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू है और वो भी डेंस कनेक्टिव टिश्यू है। ये एक्चुअली अटैच करता है स्केलेटल मसल्स को बोन से। तो अगर एक बार टेंडन याद हो गया तो लिगामेंट भी याद हो जाएगा। टेंडन में देखिए, टेंडन में एन और डी आता है और मसल्स और बोन में एम और बी आता है। तो याद रखिएगा डी से बी और एन से एम, है ना। तो यहाँ पे एन से एम आता है। अगर हम लिगामेंट की बात करें तो जहाँ पे लिगामेंट में एम आ रहा है ना, तो जहाँ पे एम आएगा वहाँ पे मसल्स नहीं आएगा, सिर्फ बोन ही आएगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं लिगामेंट और टेंडन को। और एक चीज़ और बता दें, जो स्प्रेन आ जाता है वो एक्चुअली लिगामेंट्स में ही जो है वो आ जाता है स्ट्रेन, इसी वजह से हमें पेन होना शुरू हो जाता है, जो कि बर्फ़ से सेकने से ठीक हो जाता है। नेक्स्ट जो आता है वो है कार्टिलेज। कार्टिलेज एक्चुअली स्मूदन करता है सरफेस को, जहाँ पे जॉइंट्स होते हैं ना उसके सरफेस को ये स्मूथ कर देता है। ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है? ये बिटवीन द वर्टिब्री प्रेजेंट होता है, बिटवीन द बोन्स प्रेजेंट होता है। नाक में जो नाक की हड्डी आपको बीच में दिखाई दे रही होती है वो भी एक्चुअली में कार्टिलेज ही होता है। साथ साथ ट्रैकिया में जो सी शेप का होता है जो कि ट्रैकिया को सपोर्ट करता है वो एक्चुअली कार्टिलेज ही होता है। और ईयर में भी होता है, ईयर में जो पिन्ना, आउटर ईयर जो होता है, पिन्ना जिसको कहते हैं, कान बाहर निकला हुआ जो कि साउंड को कलेक्ट करता है, वो उसमें भी कार्टिलेज ही होता है। दूसरा आता है ब्लड। ब्लड में आप देखिए, ब्लड में बहुत तरीके के ब्लड होते हैं। ये एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ब्लड एक वाहिद एक ऐसा टिश्यू है जो कि फ्लूइड होता है और ये चार कंस्टिट्यूएंट से मिलके बना होता है। एक होता है plasma, RBC, WBC, platelets. RBC को हम लोग इरिथ्रोसाइट्स भी बोलते हैं, डब्ल्यूबीसी को हम लोग ल्यूकोसाइट बोलते हैं, प्लेटिलेट्स को हम लोग थ्रोम्बोसाइट भी बोलते हैं। अगर आप इस फिगर को देखिएगा गौर से, यहाँ पे जो रेड कलर का दिखाई दे रहा है बाइकॉनकेव स्ट्रक्चर, वो आरबीसी है, इरिथ्रोसाइट, और बाकी जो सारे हैं वो डब्ल्यूबीसी हैं। जैसे कि यहाँ पे मोनोसाइट्स हो गया, लिम्फोसाइट हो गया, न्यूट्रोफिल, इजनोफिल, बैसोफिल, और ये जो मैक्रोफेजेस है वो एक्चुअली मोनोसाइट का ही मॉडिफिकेशन होता है मैक्रोफेजेस, और एक है प्लेटिलेट्स। तो ये सारे डब्ल्यूबीसी हैं और आरबीसी हैं। एक चीज़ और बता दें, आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता, डब्ल्यूबीसी में सारे में न्यूक्लियस होता है, अलग-अलग तरह के न्यूक्लियस होते हैं। जैसे कि न्यूट्रोफिल में मल्टीपल न्यूक्लियस होते हैं, इजनोफिल में बाइलोब न्यूक्लियस होते हैं, बैसोफिल में एस शेप के न्यूक्लियस होते हैं और मोनोसाइट में बीन शेप के न्यूक्लियस होते हैं। उसके बाद अगर हम प्लेटिलेट्स की बात करें तो इस तरह से प्लेटिलेट जो है वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है।
उसके बाद हम बात
करते हैं मस्कुलर टिश्यू की। तो मस्कुलर टिश्यू एक कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू है। कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू होने का मतलब क्या है, ये कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता रहता है। यानी कि जो भी हम वर्क करते हैं, अगर हाथ वाथ हिलाते हैं, हाथ हिलाते हैं, पैर हिलाते हैं, एक्चुअली उसका कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता रहता है और उसी वजह से हम सारी चीज़ें मूव कर पाते हैं, हम चल पाते हैं, हम हाथ से कोई काम कर पाते हैं, वो सिर्फ मसल की वजह से ही कर पाते हैं। तो मसल्स में कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू होने की वजह से ये सारे काम हो सकते हैं। हमारे बॉडी में 639 मसल्स होते हैं, जिनमें लार्जेस्ट जो मसल है वो ग्लूटियस मैक्सिमस है, मसल्स ऑफ हिप, और स्मॉलेस्ट जो मसल है वो स्टेपेडियस है। ये एक्चुअली कान में होता है, जो सबसे स्मॉलेस्ट बोन है स्टेपीज, उससे ये अटैच होता है। अगर हम स्ट्रॉन्गेस्ट मसल की बात करें on the basis of weight, तो jaw muscles is the strongest one.
ये सारी चीज़ें जो है वो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन की वजह से ही हो रही होती है। कॉन्ट्रैक्शन जितने भी मसल का हो रहा होता है वो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन की वजह से ही हो रही होती है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन जो है वो हेल्प करता है मसल्स के मूवमेंट में। जिस तरह हमने देखा कि कनेक्टिव टिश्यू के तीन टाइप्स होते हैं, उसी तरह मस्कुलर टिश्यू के भी तीन टाइप्स होते हैं। पहला क्या है? पहला है स्केलेटल मसल्स, जिसको हम लोग स्ट्रिप्ड मसल भी कहते हैं। ये कुछ इस तरह का होता है, इसको हम लोग स्केलेटल मसल कहते हैं। दूसरा होता है स्मूथ मसल्स और इसको अनस्ट्रिप्ड मसल भी कहते हैं। ये कुछ इस तरह का होता है, स्पिंडल शेप का। और तीसरा है कार्डियक मसल्स, जो कि बहुत ही स्पेशलाइज्ड होता है और वो इस तरह का होता है। अगर हम स्केलेटल मसल की बात करें तो इसको हम लोग वॉलेंट्री मसल्स भी कहते हैं, क्योंकि वो ऐसे बॉडी पार्ट में पाया जाता है जो कि मूव कर सकता है वॉलेंट्री। वॉलेंट्री होने का मतलब क्या है? जिसको हम अपने विल के हिसाब से मूव करा सकते हैं, जैसे हाथ है, पैर है, ये सारे जो स्केलेटन से अटैच मसल होंगे उसको हम लोग स्केलेटल मसल कहते हैं। जितने भी पैर के मसल्स हैं, जितने भी हाथ के मसल्स हैं, जितने भी रिब्स वगैरह के मसल्स हैं, बैक के मसल्स हैं, ये सारे मसल जो स्केलेटन, हमारा जो स्केलेटन है उससे अटैच होगा, उसी को हम लोग स्केलेटल मसल कहते हैं। दूसरी बात यह है कि जो स्केलेटल मसल होता है वो स्ट्रिप्ड होता है। स्ट्रिप्ड क्यों होता है? क्योंकि जो इसका अपीयरेंस है वो स्ट्रिप्ड होता है। और मैंने ये बता दिया कि जो स्केलेटल मसल होता है वो बोन से किससे अटैच होता है? टेंडन से, एन एम, ठीक है। जहाँ पे एम आएगा वहाँ पे एम नहीं होगा, यानी लिगामेंट में एम आ रहा है तो वहाँ पे मसल्स नहीं होगा, वो बोन टू बोन कनेक्शन होगा। टेंडन में एन आ रहा है तो यहाँ पे मसल से बोन का कनेक्शन होगा। अगर आप इस फिगर को देखें तो ये स्केलेटल मसल का फिगर है। इसमें देखिएगा कि जो स्केलेटल मसल्स है ये सिलेंड्रिकल हैं, साथ साथ ये जो छोटे छोटे आपको दिखाई दे रहे हैं ये एक्चुअली न्यूक्लियस है, यानी स्केलेटल मसल जो होता है वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। इस बात को भी याद रखना है।
नेक्स्ट वन
Is smooth muscles. Smooth कहने का मतलब बिल्कुल स्मूथ है, और स्मूथ मसल्स को हम लोग इनवॉलेंट्री मसल्स भी कहते हैं। इनवॉलेंट्री इसलिए कहते हैं क्योंकि ऐसे बॉडी पार्ट में पाए जाते हैं जहाँ पर इनवॉलेंट्री एक्शन हो रहे होते हैं, जो हमारी मर्ज़ी से नहीं हो रहे होते हैं, जैसे कि एलिमेंट्री कैनाल है, यूरेटर है, रेक्टम है। ये यहाँ पे जितनी चीज़ें, जितना भी मूवमेंट हो रहा होता है वो हमारे विल के मुताबिक नहीं हो रहा होता है, हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, इसीलिए इनको हम लोग इनवॉलेंट्री मसल भी कहते हैं। साथ साथ इसको हम लोग अनस्ट्रिप्ड मसल भी कहते हैं क्योंकि कोई भी स्ट्रिप्ड मौजूद नहीं होती इसमें। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ है, है ना, और इसमें एक एक न्यूक्लियस है, तो ये यूनी न्यूक्लिएटेड होता है। अगर हम स्मूथ मसल की फंक्शन की बात करें तो ये कंट्रोल करता है मोशन को वैसे ऑर्गन के जहाँ पे वो अपने आप ही मूव करते हैं। तो ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? ये ब्लड वेसल्स में पाया जाता है। ये देखिए ब्लड वेसल्स का भी जो मूवमेंट होता रहता है, प्रेशर की वजह से ब्लड वेसल्स में मूवमेंट होता रहता है, वो स्मूथ मसल्स ही कंट्रोल करता है। साथ ही साथ स्टमक में जब हमारा खाना जाता है तो वो भी मूव करता है, है ना, चर्निंग मूवमेंट होती है उसमें, तो वहाँ पे भी जो है वो स्मूथ ही मसल होता है। इंटेस्टाइन में भी जो है स्मूथ ही मसल्स होता है, जहाँ पे मूवमेंट हो रहा होता है, अपने आप ही मूवमेंट हो रहा होता है, क्योंकि वहाँ से खाना पास हो रहा होता है ना, इसी वजह से वहाँ पे स्मूथ ही मसल्स रहता है।
Now the last one is the cardiac muscle. Cardiac muscles actually ऐसा मसल है जहाँ पे कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू प्रेजेंट होता है। तो मैंने बताया कि मस्कुलर टिश्यू में कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू प्रेजेंट ही होगा और ये सिर्फ और सिर्फ हार्ट में प्रेजेंट रहता है। कार्डियक मसल की एक ख़ास बात यह है कि ये कभी भी इसमें फटीग नहीं होता, यानी कभी भी ये थकता नहीं है। जब तक इंसान की डेथ ना हो जाए तब तक ये मूव करता रहता है, तब तक ये मूव करता रहता है, कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन कंटिन्यू होता रहता है। अगर ये फिगर को देखिएगा तो आप देखिएगा ये इस तरह का होता है, यानी ये ब्रांच्ड होता है, सिलेंड्रिकल होता है, स्ट्रिप्ड भी होता है और यूनिन्यूक्लिएटेड होता है, लेकिन इनका अपीयरेंस जो है वो मल्टी न्यूक्लिएटेड दिखता है क्योंकि ये ब्रांच्ड होता है ना, इसी वजह से अलग-अलग सेल भी जो है वो एक जैसे दिखते हैं, इसी वजह से ये मल्टी न्यूक्लिएटेड दिखता है। अब हम बात करते हैं न्यूरल टिश्यू की। तो न्यूरल टिश्यू एक बहुत ही सेंसिटिव टिश्यू है जो हमारे बॉडी को पूरा कंट्रोल करता है। पूरी बॉडी जो है हमारी न्यूरल टिश्यू से ही कंट्रोल होती है और ये बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्स करता है किसी भी चेंजिंग कंडीशन का। न्यूरल टिश्यू के दो टाइप्स होते हैं, पहला है न्यूरॉन्स और नर्व सेल और जो दूसरा है वो न्यूरोग्लिया। इसका आप फंक्शन देखते हैं। जो न्यूरॉन्स होते हैं उनको हम लोग यूनिट ऑफ न्यूरल सिस्टम कहते हैं और ये एक्साइटेबल सेल होते हैं, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इम्पल्स आता है और ये एक्साइट कर जाते हैं। ठीक है, कोई भी स्टिमुलस आएगा और ये एक्साइट कर जाएंगे। ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है? ब्रेन में, मतलब हमारा पूरा ब्रेन और पूरा स्पाइनल कॉर्ड ये न्यूरॉन से ही बने होते हैं। न्यूरॉन एक दूसरे से कनेक्ट हो, हो होकर जो है वो हमारा ब्रेन का फॉर्मेशन करते हैं और स्पाइनल कॉर्ड भी न्यूरॉन से ही बने होते हैं। तो अगर आपसे सवाल होता है कि ब्रेन में कैसे सेल मौजूद होते हैं, तो ब्रेन में न्यूरॉन्स मौजूद होते हैं और न्यूरॉन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का दिखता है। एक है डेंड्राइट, सबसे ऊपर वाला जो ब्रांच वाला पोर्शन है वो डेंड्राइट है। फिर ये जो लंबा वाला येलो कलर का दिखाई दे रहा है ये पूरा लंबा सा एक्सॉन है। एक्सॉन जो है लास्ट में वो ब्रांच हो जाता है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स डेंड्राइट के पास आता है और फिर एक्सॉन के पास से दूसरे न्यूरॉन के पास चला जाता है। ठीक है, और ये ऊपर में माइलिन शीट दिख रही है। Myelin sheet actually conduction easily करा देता है। और दूसरा है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस बीच में दिख रहा है और ये आउटर जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और इसको हम लोग सेल बॉडी कहते हैं, जहाँ पे न्यूक्लियस भी है और ये पूरी बॉडी को हम लोग सेल बॉडी कहते हैं। बीच में जो सेल है उसको हम लोग श्वान सेल कहते हैं। Schwann cell actually myelin sheath का फॉर्मेशन करता है और साथ साथ जो बीच का बिल्कुल दो माइलिन शीट के बीच में जो पार्ट दिखाई दे रहा है उसको हम लोग नोड ऑफ रनवायर कहते हैं। तो ये आपका पूरा न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है। वैसे ये तो आएगा नहीं, फिर भी मैंने एक बार समझा दिया। दूसरा आता है न्यूरोग्लिया। न्यूरोग्लिया एक्चुअली जितने भी पार्ट्स हैं न्यूरॉन्स को छोड़ करके बाकी जितना जो पार्ट होता है नर्वस सिस्टम का वो न्यूरोग्लिया का बना होता है। न्यूरोग्लिया एक्चुअली प्रोटेक्ट करता है और सपोर्ट करता है न्यूरॉन्स को। जैसे मैंने माइलिन शीट बताया वो एक्चुअली न्यूरोग्लिया ही होता है, न्यूरोग्लियल सेल भी कहते हैं इसको। और ये जो है वो मोर देन फिफ्टी परसेंट जो है न्यूरल टिश्यू का हमारी बॉडी में मौजूद होता है, यानी लेस देन फिफ्टी परसेंट जो है न्यूरॉन होगा।
तो यहाँ पर आपका पूरा टिश्यू, animal tissue कंप्लीट हो जाता है। एक बार हम इसको फिर से रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने पढ़ा टाइप्स ऑफ animal tissue, जो कि चार तरह के होते हैं, epithelial, connective, muscular and neural. Epithelial tissue का काम क्या है? ये फंक्शन करता है, कवर करता है और लाइन करता है हमारे बॉडी पार्ट को, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। एपिथेलियल टिश्यू क्यों कहते हैं? एपी का मतलब होता है आउटर और थेलियल का मतलब होता है लेयर। तो आउटर लेयर, चाहे वो अंदरूनी से आउटर लेयर हो चाहे वो बाहरी से आउटर लेयर हो, तो वो लेयर जो सबसे आउटर होता है, अंदर से या बाहर से, उसी को हम लोग एपिथेलियल टिश्यू कहते हैं। इसीलिए इसका नाम जो है वो एपिथेलियल टिश्यू पड़ गया। इसके एग्जाम्पल में स्किन है, इंटेस्टाइन है, ग्लैंड्स है, फैलोपियन ट्यूब है, नेसल पैसेज है। नेक्स्ट है connective tissue. Connective tissue actually link करता है और सपोर्ट करता है और साथ ही साथ डिफेंस टिश्यू का भी काम करता है और फैट का स्टोरेज भी करता है। इसके एग्जाम्पल में है लूज कनेक्टिव टिश्यू में adipose tissue and areolar tissue. दूसरा है लिगामेंट्स एंड टेंडन्स। लिगामेंट जो है वो बोन से बोन कर और टेंडन जो है वो मसल से बोन कर। इसको याद कैसे करेंगे? जिसमें एम आएगा उसमें एम नहीं आएगा, यानी लिगामेंट में एम आ रहा है तो इसमें स्मूथ मसल्स नहीं आएगा, तो इस तरह से याद हो जाएगा। और टेंडन जो है वो उसमें मसल्स आएगा क्योंकि इसमें एन आ रहा है, तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं। और तीसरा है स्पेशलाइज्ड टिश्यू, जिसके एग्जाम्पल में है cartilage, bones and blood. Blood एक वाहिद टिश्यू है जो कि फ्लूइड होता है और ब्लड चार तरह से मिलके बनते हैं, plasma, WBC, RBC and platelets. अब बात करते हैं मस्कुलर टिश्यू की। तो मस्कुलर टिश्यू में कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू होते हैं, यानी मस्कुलर टिश्यू कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर सकते हैं। तो मस्कुलर टिश्यू तीन तरह के होते हैं, पहला है स्केलेटल और स्ट्रिप्ड मसल टिश्यू, दूसरा है स्मूथ और अनस्ट्रिप्ड मसल टिश्यू और तीसरा है कार्डियक मसल्स टिश्यू। तो स्केलेटल मसल की बात करें तो ये सिलेंड्रिकल होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है और कहाँ पाया जाता है? पूरे स्केलेटल सिस्टम में पाया जाता है। दूसरा है स्मूथ मसल्स और अनस्ट्रिप्ड मसल, ये स्पिंडल शेप का होता है और यूनी न्यूक्लिएटेड होता है। और ये कहाँ पाया जाता है? इंटरनल ऑर्गन्स में। कार्डियक मसल्स की बात करें तो ये ब्रांच्ड होता है, सिलेंड्रिकल होता है, दिखता मल्टी न्यूक्लिएटेड है पर होता यूनी न्यूक्लिएटेड है और ये कहाँ पाया जाता है? हार्ट मसल्स में। और लास्ट जो हमने पढ़ा था वो है न्यूरल टिश्यू। ये दो तरह के होते हैं, न्यूरॉन और नर्व सेल और न्यूरोग्लिया। न्यूरॉन जो है यूनिट ऑफ नर्वस टिश्यू कहलाता है और न्यूरोग्लिया जो है वो सपोर्टिंग सेल्स होते हैं जो न्यूरॉन्स को सपोर्ट करते हैं। न्यूरोग्लिया ग्रेटर देन 50% होते हैं और लेस देन 50% न्यूरॉन्स होते हैं। न्यूरॉन्स कहाँ पाए जाते हैं? ब्रेन्स और स्पाइनल कॉर्ड में। और न्यूरोग्लिया वहाँ पाए जाएंगे जहाँ पे न्यूरॉन्स पाए जाएंगे, यानी ये भी उन्हीं जगहों पर पाए जाते हैं। Animal tissue यहाँ पे कंप्लीट होता है और अब हम इसके क्वेश्चंस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following tissue acts as a first line of protection from the physical and chemical damage? Areolar tissue, epithelial tissue, muscular tissue, adipose tissue. जल्दी बताइए। एपिथेलियल टिश्यू जो कि प्रोटेक्ट करता है फिजिकल एंड केमिकल डैमेज से।
दूसरा क्वेश्चन है,
The characteristic feature of skeletal muscles is striped होता है, वॉलेंट्री होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है या ऑल ऑफ दिस होता है। तो बताइए स्केलेटल मसल्स स्ट्रिप्ड होता है, वॉलेंट्री भी होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड भी होता है। इसका आंसर। तीसरा क्वेश्चन है, the smooth muscles is present in all the internal organs होता है।
हो जाए और
Organs that do not move with our will, बिल्कुल सही बात है, यूरेटर में भी होता है, ठीक है, क्योंकि यूरेटर भी इंटरनल ऑर्गन में आता है, तो ये इसका भी आंसर हो जाएगा all of this. The cardiac muscles is present in, कहाँ प्रेजेंट होता है कार्डियक मसल्स? हार्ट में, organ that move with our will, या यूट्रस में, या नन ऑफ दिस, कहाँ लगाइएगा? तो जाहिर सी बात है कार्डियक मसल्स हार्ट में प्रेजेंट होता है, तो आंसर इज ए। अगला क्वेश्चन है the characteristic feature of cardiac muscles is never fatigue, made up of contractile protein, present in heart. तो बताइए कभी भी फटीग होता है? नहीं होता है, अनटिल डेथ नहीं होता है फटीग। दूसरी बात है made up of contractile protein, बिल्कुल कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन का बना होता है और प्रेजेंट होता है हार्ट में, तो इसका आंसर होगा all of this. The storage of fat in our body takes place in, हमारे बॉडी में स्टोरेज ऑफ फैट कहाँ होता है? एडिपोज टिश्यू में, एपिथेलियल टिश्यू में, एरियोलर टिश्यू में, या फिर सभी में? बिल्कुल एडिपोज टिश्यू इसका आंसर सही होगा, क्योंकि एपिथेलियल में नहीं होता, एरियोलर में नहीं होता, तो इसका आंसर होगा एडिपोज टिश्यू।
अब आते हैं
अगले क्वेश्चन में, two bones are connected to each other with the help of, दो बोन्स एक दूसरे से किससे अटैच होते हैं बताइए? लिगामेंट्स या टेंडन्स? जल्दी, लिगामेंट्स, जाहिर सी बात है दो bone, bone to bone connection, तो बोन टू बोन कनेक्शन कहाँ होता है? लिगामेंट्स में होता है। Next question is the tissue which is present beneath the skin, beneath the skin कौन सा टिश्यू प्रेजेंट होता है? Adipose, epithelial, muscular, all of these. जल्दी बताइए, beneath the skin adipose tissue present होता है। अगला क्वेश्चन है which of the following is not classification of animal tissue.
है, मैंने बताया था।
ये animal tissue में क्लासिफिकेशन में कौन सा नहीं आता है? एडिपोज, एपिथेलियल, मस्कुलर, कनेक्टिव। जल्दी से, तो चार होते हैं, एपिथेलियल होते हैं, कनेक्टिव होते हैं, मस्कुलर होते हैं और न्यूरल होते हैं। तो इसमें कौन सा अलग हो जाएगा? एडिपोज। एक्चुअली एडिपोज जो है वो सब क्लासिफिकेशन है ना, वो कनेक्टिव टिश्यू में आता है। Animal tissue का जो क्लासिफिकेशन है वो epithelial, muscular, connective and neural है।
Now the next
Next question is blood and lymphs are the types of. Blood और लिम्फ, ब्लड तो हमें पता है, लिम्फ मैंने नहीं बताया, तो लिम्फ भी एक्चुअली प्लाज्मा की तरह ही होता है, बस कुछ चीज़ें अलग होती हैं। तो ब्लड और लिम्फ दोनों जो है कनेक्टिव। अगला क्वेश्चन है कार्टिलेज इज प्रेजेंट इन, कहाँ पाया जाता है कार्टिलेज?
टिश्यू
तो पिन्ना में, बिटवीन जॉइंट्स ऑफ वर्टिब्री में, बिटवीन जॉइंट्स ऑफ बोन्स में, तो कहाँ पाया जाता है? तो ये सारी जगहों पर पाया जाता है। पिन्ना में यानी ईयर का जो आउटर ईयर है उसको हम लोग पिन्ना कहते हैं, तो पिन्ना में भी पाया जाता है, वर्टिब्री के जॉइंट्स के बीच में भी पाया जाता है, बोन्स के जॉइंट्स के बीच में पाया जाता है। तो all of this.
next इसका answer
Question is which of the following connect bone to muscle. तो बोन टू मसल कनेक्ट करने के लिए कौन सा होता है? तो जहाँ पे एम आएगा वहाँ पे एम नहीं आएगा, तो लिगामेंट में एम आ रहा है तो यहाँ पे तो एम नहीं आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा tendons.
cell present in
Brain and spinal cord, brain और स्पाइनल कॉर्ड में कौन से सेल प्रेजेंट होते हैं? Neuroglia, neuron, neurosecretory cells, all. तो इनमें सारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में न्यूरोग्लिया भी प्रेजेंट होता है, न्यूरॉन्स भी प्रेजेंट होता है और न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो इनका आंसर हो जाएगा ऑल।
अगला क्वेश्चन है
Longest cell in our body, blood, neuron, adipocyte and all. तो हमारे बॉडी में लॉन्गेस्ट सेल कौन सा होता है? न्यूरॉन जो होता है लॉन्गेस्ट सेल होता है हमारी बॉडी में। अगला क्वेश्चन है organ that cover the largest surface area of our body. तो वैसा ऑर्गन जो हमारे बॉडी का सबसे लार्जेस्ट सरफेस एरिया को कवर करता है, तो हमारे सरफेस एरिया को कौन सबसे ज़्यादा कवर करता है, वो है question is bone is an example of.
नेक्स्ट स्किन।
Bone किसका एग्जाम्पल है? तो बोन हमने किस में पढ़ा था? स्पेशलाइज कनेक्टिव। अगला क्वेश्चन है how many muscles present in our body?
अगले टिश्यू में।
तो six thirty nine muscles. Smallest muscles in our body stapedius. Camel hump stores क्या स्टोर करता है? कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए अब। वाटर, फैट, फूड, नन। तो इसका आंसर है फैट। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a connective tissue. इसमें कौन सा कनेक्टिव टिश्यू नहीं है? ब्लड है, एडिपोज टिश्यू है, स्किन नहीं है क्योंकि स्किन जो है वो एपिथेलियल टिश्यू में आता है। तो हमने क्वेश्चंस कर लिए हैं। अब जो है नेक्स्ट वीडियो में मैं पढ़ाऊँगी प्लांट टिश्यू, या फिर ये भी हो सकता है कि प्लांट मॉर्फोलॉजी लेके चले आऊँ। तो स्टे ट्यून्ड और सब्सक्राइब करना बिल्कुल।
एंड मत भूलिएगा।
Thanks for watching this video. Bye bye.